satish kaushik के करीबी दोस्तों में से एक हैं salman khan. बात करें salman khan की तो वो इन दिनों अपनी अपकमिंग मूवी किसी का भाई किसी की जान के प्रमोशन में काफ़ी बिजी हैं और हाल ही में एक मीडिया इंटरैक्शन के दौरान सलमान ने satish kaushik को लेकर एक बड़ा खुलासा किया है। तो चलिए आपको हम इस रिपोर्ट में बताते हैं उन खुलासों के बारे में। नमस्कार, मैं हूं अंकिता और आप देख रहे हैं JBT entertainment channel. Satish Kaushik और salman khan में एक खास जुड़ाव था। salman khan की सबसे बड़ी हिट और उनकी बेस्ट परफॉर्मेंस में से एक फिल्म तेरे नाम, जो कि 2003 में आई थी और आपको बता दें कि इस फिल्म को satish kaushik ने ही डायरेक्ट किया था। और अगर अब आप bollywood के फिल्मों को देखें तो ज़्यादातर पुरानी हिट फिल्मों का सीक्वल बनाकर सिनेमा घरों में फिर से लाया जा रहा है। ठीक यही आइडिया satish kaushik को भी आया और तेरे नाम का भी सीक्वल बनाना चाहिए। इसे लेकर कौशिक ने salman khan के साथ तेरे नाम 2 के आइडिया को शेयर किया। हाल ही में अपनी फिल्म किसी का भाई किसी की जान के प्रमोशन के दौरान मीडिया से बात करते हुए सलमान ने ये खुलासा किया कि 20 साल पहले satish kaushik ने फिल्म के लिए सिर्फ एक लाइन के आइडिया पर डिस्कशन किया था और सलमान ने तब ये सोचा था कि ये आइडिया सुपर्ब है। काफ़ी सालों बाद फिर से कौशिक ने तेरे नाम 2 को लेकर सलमान से चर्चा की। उन्होंने तेरे नाम के सीक्वल के लिए प्लॉट पर बात भी की थी और 20 साल बाद कहानी में क्या होगा इसे लेकर भी बात की थी और जल्द ही स्क्रिप्ट पर काम करेंगे ऐसा उन्होंने कहा था। अपने इमोशन को रोकते हुए salman khan ने कहा कि वह फ्यूचर में कभी आगे तेरे नाम के सीक्वल को बनाने पर ज़रूर सोचेंगे। फिलहाल entertainment की खबरों में सिर्फ इतना ही। Entertainment की खबरों को और देखने के लिए आप जुड़े रहें JBT Entertainment channel के साथ। नमस्कार।